नमस्कार dear students, BSc part third year के स्टूडेंट्स के लिए पेपर नंबर थर्ड आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो उसमें अपन यूनिट फर्स्ट सबसे पहले करेंगे और उसका नंबर करेंगे चैप्टर फर्स्ट। चैप्टर फर्स्ट का नाम है परिमित अंतरकलन, वो स्टार्ट करने जा रहे हैं अपन। तो इसमें सबसे पहले होते हैं संकारक। संकारक भी चार प्रकार के संकारक होते हैं अपने। तो संकारक होते हैं चार प्रकार के, ठीक है। संकारक संकारक मुख्यतः कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के। चार प्रकार के होते हैं संकारक। कौन कौन से होते हैं चार प्रकार के? तो पहला होता है तत्समक, तत्समक संकारक, तत्समक संकारक होता है। और दूसरा होता है विस्थापन, तीसरा होगा अग्रांतर संकारक, चौथा होगा पश्चांतर संकारक। संकारक। तो ये चार प्रकार के संकारक होते हैं अपने। अब इन चारों पे अपन डिटेल से डिस्कस करेंगे, तो आप वीडियो में बने रहिए। देखिए, हम बनाएंगे एक सारणी। सारणी में क्या होगा कि इस तरफ लिखा होगा संकारक और संकारक का प्रतीक यानी उसे किससे प्रदर्शित करेंगे वो लिखा होगा, और यहाँ पे लिखी होगी संकारक की परिभाषा या उसे किस प्रकार से अपने को यूज़ करना है वो लिखा होगा। तो तीनों प्रकार अपने को देखते जाएंगे। तो पहला नंबर आता है हमारे पास, पहला नंबर क्या आता है? पहला नंबर आता है तत्समक। तत्समक, तत्समक संकारक है, तत्समक संकारक। तो इसका प्रतीक होता है आई, यानी इसे आई से प्रदर्शित करते हैं। तो इसका यूज़ कैसे करेंगे? जैसे किसी के साथ आई फंक्शन के साथ लगा हुआ है तो आई किस प्रकार से इसमें या जुड़ेगा, घटेगा या कुछ प्रभाव नहीं पड़ेगा, या क्या होगा इसमें। तो आई जिसके जिसी किसी भी फंक्शन के साथ लग जाए तो वह फंक्शन सिर्फ फंक्शन ही आएगा, एज it is function ही वापस आ जाएगा। यानी आई किसी फंक्शन से क्रिया कर जाए तो वह फंक्शन फंक्शन ही वापस आएगा, यानी सेम ही फंक्शन वापस आ जाएगा। नंबर दो पे आता है अपना विस्थापन। विस्थापन संकारक।
इंग्लिश में बोलते हैं इसे शिफ्ट। इसका प्रतीक होता है ई, यानी ई कहीं पे दिख जाए तो अपने समझना है कि विस्थापन संकारक है वो। और ई किसी फंक्शन के साथ ऑपरेट हो जाए तो क्या बन जाता है फंक्शन, उस फंक्शन में x के साथ में एक h जुड़ जाता है। क्या जुड़ जाता है, h जुड़ जाता है। इतना याद रखना है अपने को। अब नंबर थर्ड आता है अग्रांतर संकारक। अग्रांतर संकारक का प्रतीक होता है डेल, इसे बोलते हैं डेल, त्रिभुज होता है उसे बोलते हैं डेल। इसमें दो है, एक है प्रथम अग्रांतर संकारक, प्रथम अग्रांतर संकारक, प्रथम अग्रांतर संकारक, उसका प्रतीक होता है डेल, ठीक है। तो डेल किसी फंक्शन के साथ ऑपरेट हो जाता है तो उस फंक्शन में क्या क्या चेंज होता है वो बताऊंगा। तो उस फंक्शन में पहले तो x के साथ में h जुड़ जाता है, यानी विस्थापन संकारक का वाला काम हो जाता है। उसके बाद में क्या होता है, उसमें से s एफ एक्स घटा देते हैं, यानी उस फंक्शन को वापस घटा देते हैं। तो ये पूरा काम होता है। डेल किसी फंक्शन के साथ ऑपरेट हो जाता है तो क्या होता है, फंक्शन में पहले h जुड़ता है, उसके बाद में फंक्शन पूरा घट जाता है। इतना सा याद रखना है। बी आता है द्वितीय अग्रांतर, द्वितीय अग्रांतर संकारक। इसका प्रतीक लिखते हैं द्वितीय, यानी दो बार, दो बार अगर अग्रांतर संकारक किसी पे ऑपरेट हो जाता है तो उसे डेल स्क्वायर से लिखेंगे, तीन बार ऑपरेट हो जाता है तो उसे डेल क्यूब से लिखेंगे, चार बार ऑपरेट होता है तो उसे डेल फोर से लिखेंगे। इस प्रकार से प्रश्न अपने आगे आएंगे तो उन्हें अपन प्रत्येक एग्जाम्पल को और प्रत्येक क्वेश्चन को अपन करते हुए चलेंगे। तो इसे लिखेंगे डेल स्क्वायर एफ एक्स बराबर, तो एक बार ऑपरेट हुआ डेल तो क्या आया F x plus H minus का एफ एक्स। अब क्या हो रहा है, एक बार और ऑपरेट हो रहा है तो डेल स्क्वायर को अपन ऐसे भी लिख सकते हैं, डेल है वो दो बार ऑपरेट हो रहा है एफ एक्स पे, इस प्रकार लिख सकते हैं। तो इसकी वैल्यूज तो ये आएगी, सामने ही पड़ा है F x plus H minus का एफ एक्स, ये लिख सकते हैं इसकी जगह तो, क्योंकि प्रथम अग्रांतर संकारक का फॉर्मूला है वो अपन लिख सकते हैं, क्योंकि ये प्रथम अग्रांतर संकारक है, लिख दिया। अब क्या हो गया, ये डेल वापस इन दोनों पे ऑपरेट एक एक बार और हो जाएगा, जैसे del F x plus H माइनस डेल दोनों से गुणा हो जाएगा, माइनस का डेल एफ एक्स हो गया। अब क्या होगा, अब ये डेल इस पे ऑपरेट होगा और ये डेल इस पे ऑपरेट होगा, सेम वही होगा जैसे इसमें किया था, यानी फंक्शन में पहले एच जुड़ेगा उसके बाद फंक्शन घट जाएगा। इस पूरे फंक्शन में एक एच और जुड़ेगा तो टू एच हो जाएगा। इसकी वैल्यू क्या आएगी, लास्ट में आएगी, देखिए इस पे ऑपरेट हो रहा है एक्स प्लस एच पे, तो क्या आएगा f x plus h plus h, ये फॉर्मूला देखते जाइए, डेल ऑपरेट हो रहा है एफ एक्स पे तो प्लस एच किया था, अब एक्स प्लस एच पे ऑपरेट हो रहा है तो प्लस एच करेंगे, कर दिया। आगे क्या है माइनस का एफ एक्स, यानी माइनस का माइनस का एफ एक्स, एक्स क्या है इसमें एक्स प्लस एच है। अब बचा ये वाला, तो ये लगा दिया बाहर माइनस डेल एफ एक्स, इसका फॉर्मूला पड़ा एज इट इज़ लगा दिया f x plus h minus का एफ एक्स। अब इस पूरे को सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, f x plus two h minus minus का एफ एक्स प्लस एच और माइनस का एफ एक्स प्लस एच कितना गया, माइनस का two f x plus h और माइनस माइनस ये हो गया प्लस का एफ एक्स। तो इस प्रकार से इसकी वैल्यू आई ये वाली, यानी दो बार डेल ऑपरेट करवाने पर ऐसा हो रहा है। आगे और क्वेश्चंस करते रहेंगे, उससे आप लोगों को समझ में आ जाएगा। ये हो गया द्वितीय अग्रांतर संकारक, यानी मेन फॉर्मूला इसका इतना ही होता है, ये वाला, या ये भी बोल सकते हैं इसे, ठीक है। ये तो मैंने सॉल्व करके बताया इसको। अब आता है नेक्स्ट में फोर्थ नंबर आता है पश्चांतर संकारक। तो इसका प्रतीक क्या होता है, उल्टा त्रिभुज होता है। उल्टा त्रिभुज को क्या बोलेंगे, नेबला, इसे बोलते हैं नेबला। इसमें भी दो है, पहले प्रथम पश्चांतर संकारक, उसका प्रतीक होता है डेल नेबला। तो नेबला एफ एक्स बराबर होगा, नेबला किसी फंक्शन पे ऑपरेट होगा तो क्या आएगा, f x minus f x minus h, ये आएगा f x minus f x minus h. यानी गौर से देखिएगा आप, गौर से क्या देखना है कि डेल किसी फंक्शन पे ऑपरेट हो रहा था तो क्या हो रहा है, f x plus h minus का एफ एक्स, और नेबला क्या है उसका उल्टा है, ये लिया उल्टा, तो ये भी उल्टा हो जाएगा, यानी प्लस वाली संख्या हो जाएगी माइनस में, माइनस वाली प्लस में, यानी माइनस में क्या है, माइनस का एफ एक्स है तो ये हो गया यहाँ पे माइनस का एफ एक्स है तो ये हो गया यहाँ पे प्लस का एफ एक्स, और ये प्लस का था पूरा, यहाँ पे भी प्लस, यहाँ पे भी प्लस, तो इसमें ये दोनों माइनस के आ गए। तो इस प्रकार से ये डेल और नेबला दोनों उल्टे होते हैं।
बी है द्वितीय पश्चांतर संकारक, इसे नेबला स्क्वायर से प्रदर्शित करेंगे। तो सेम वही कहानी है, नेबला स्क्वायर एफ एक्स किसी फंक्शन पे ऑपरेट होगा तो उसे इस प्रकार से लिखेंगे nabla of nabla f x, यानी नेबला किस पे ऑपरेट हो जाएगा, नेबला एफ एक्स पे। नेबला एफ एक्स की वैल्यू ये थी f x minus f x minus h, तो नेबले को दोनों में मल्टीप्लाई करवा दो, नेबला एफ एक्स माइनस का nabla f x minus h, तो ये आ गई इसकी value nabla square f x. तो इस प्रकार से हमारे चार संकारक कंप्लीट होते हैं। अब देखिए एक एक संकारक को अपन लेंगे, उस पर विस्तार विस्तार से चर्चा करेंगे और उससे क्वेश्चन कैसे होते हैं वो देखेंगे। सर्वप्रथम हमारे पास आता है तत्समक संकारक, जिसे आई से प्रदर्शित करते हैं। इसकी परिभाषा और फॉर्मूला लिखेंगे, इतना ही काम है। यदि फलन y बराबर एफ एक्स हो तथा y बराबर एफ एक्स हो तथा तत्समक फलन I F x पे ऑपरेट होता है तो क्या आता है, एफ एक्स ही आता, वापस एफ एक्स ही आएगा। तो संकारक आई तत्समक संकारक कहलाता है। ये हो गई इसकी परिभाषा, और आगे और एग्जाम्पल्स क्वेश्चंस करेंगे तो और डीपली समझ आ जाएगा। नंबर दो था विस्थापन संकारक। विस्थापन संकारक को ई से प्रदर्शित करते हैं। विस्थापन संकारक को ई से प्रदर्शित करते हैं तो इसकी परिभाषा है, यदि फलन y बराबर एफ एक्स हो तो एफ एक्स पर संकारक ई का अर्थ फलन के अर्थ फलन के चर x में आगामी चर x के आगामी वृद्धि देने से होता है, वृद्धि देने से होता है। यहाँ संकारक ई विस्थापन संकारक कहलाता है। यदि वृद्धि की राशि h हो, वृद्धि की राशि h हो तो ई किसी फंक्शन पे ऑपरेट करवा दिया एफ एक्स पे, तो क्या आएगा, एफ एक्स प्लस एच ये आएगा। तो इस पूरे ई ऑपरेट होता है फंक्शन पे, तो इस पूरी इक्वेशन कह दो इसे या कुछ भी कह दो, इसे पूरा लैंग्वेज में लिख लिख दिया तो इसे बोलते हैं परिभाषा। तो परिभाषा के रूप में हमें इस प्रकार लिखना होगा, तभी हमें पेपर में नंबर मिलेगा। देखिए इसमें क्या लिखा है, यदि फलन y बराबर एफ एक्स हो तो एफ एक्स पर संकारक ई का अर्थ फलन के चर में आगामी वृद्धि देने से, यानी ई किसी फंक्शन पे ऑपरेट हो जाता है तो x में आगामी एक वृद्धि होती है, वृद्धि h के रूप में होती है। वो वृद्धि किसके रूप में होती है, h के रूप में होती है। देख लीजिए x में वृद्धि हुई तभी तो x प्लस एच लिखा है, अगर वृद्धि नहीं होती तो x ही पड़ा रहता। तो यहाँ ई विस्थापन संकारक कहलाता है यदि वृद्धि की राशि h हो तो। बस इतनी सी बात है। अब इसका देखिए एक फॉर्मूला और है जिससे कि ये फॉर्मूला जनरेट हुआ है, जनरलाइजेशन हुआ है। ई की पावर एन एफ एक्स बराबर F x plus N H. इस फॉर्मूले से अपना विस्थापन संकारक का फॉर्मूला ये वाला जनरेट हुआ है। कैसे हुआ है, एन की जगह इसने एक रख दिया, एक रख दिया, ई की घात एक लिखो या कुछ नहीं लिखो, एक ही बात होती है। ई की power n f x, n बराबर एक रख दिया यहाँ पे, और यहाँ पे x plus n h, n की जगह एक रखा हुआ है तो x प्लस एच हो गया। तो इस फॉर्मूले से ये फॉर्मूला जनरेट हुआ है, तभी इस फॉर्मूले को जनरलाइजेशन फॉर्मूला बोलते हैं। तो ये हो गई अपना विस्थापन संकारक। वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी इसलिए आगे का पार्ट अपन अगली वीडियो में करेंगे। धन्यवाद।